देवी अहिल्या विश्वविद्यालय के रीगल चौराहा स्थित कार्यालय में शुक्रवार को बड़वानी जिले से बड़ी संख्या में छात्र छात्राएं आईं और अधिकारियों से सप्लीमेंट्री परीक्षा की कॉपियों को लेकर चर्चा करने लगी। बीएससी प्रथम और तृतीय के वर्ष के विद्यार्थियों का कहना था कि सप्लीमेंट्री एग्जाम की कॉपियां अच्छे से नहीं जांची गईं।
सैकड़ों की संख्या में INDORE पहुंचे बड़वानी के विद्यार्थियों का आरोप था कि उनके द्वारा सप्लीमेंट्री की परीक्षा दी गई थी, जिसके बाद कॉपियों में करीब सत्तर से अधिक विद्यार्थियों के जीरो से एक नंबर आए हैं। वहीं कई विद्यार्थियों का कहना था कि उन्होंने मेहनत करके पेपर दिया और उनका पेपर अच्छा गया था, किंतु कॉपियों का मूल्यांकन करने वालों ने सही तरीके से कॉपी की जांच नहीं की है। सभी ने कॉपियों की पुनः जांच करवाने की मांग की।
ये भी अपडेट में भी डाला था और दूसरे ग्रुप में भी डाला था, सबसे बात हुई मेरी। मैडम को तो सबसे पहले मैसेज देखना चाहिए कि कौन छात्र यहाँ पर आ रहा है। बड़वानी के छात्र अगर दो सौ किलोमीटर दूर से आ रहे हैं तो बहुत दुख की बात है। वो बच्चे, दो मिनट रुको, बच्चे अगर आ रहे हैं, आप सुन लीजिए, नहीं वो गई यहाँ से, गलत है। सबसे बड़ी बात तो ये ये शिकायत भी मैं करूंगा मंत्री जी से, राज्यपाल महोदय से भी शिकायत करूंगा कि टाइम पर बैठना चाहिए ना यहाँ पर आकर। सैंपलिंग के रोज आपके पास केस आ रहा है, आप कोई नियम नहीं निकाल रहे हो, बोल रहे हो चार दिन में आना, पांच दिन में आना, ये नहीं चलेगा सर। मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है, आप अगर ये सोच रहे हैं कि आप हमको जेल एक आध बार भी नहीं भिजवाए तो भिजवा दो आज, हम तो ये बोल रहे हैं, हम नियम से चलने वाले लोग हैं। उसके बाद भी आपको मन में लगेगा कि गलत करा हम लोगों ने।
वहीं दूसरी ओर देवी अहिल्या विश्वविद्यालय के संबंधित अधिकारियों का कहना है कि यूनिवर्सिटी का जो भी फैसला होगा वह छात्र हित में होगा और दो या तीन दिनों में कुछ कॉपियों का मूल्यांकन कर देखा जाएगा कि कहां गलती हुई है। वहीं अधिकारी का कहना है कि यदि इसमें कॉपी के मूल्यांकनकर्ता दोषी पाया गया तो उन पर कार्यवाही भी की जाएगी।
परसेंट अटेंडेंस के साथ पढ़ाई करने के बाद एग्जाम फीस भरने भरने के पहले एडमिशन फीस भर के ये छात्र जो है यहाँ तक इस, इस स्थिति में पहुंच गए कि इन्होंने रिजल्ट जब निकला इन छात्रों का तो कहीं ना कहीं ये फेल हो जाते हैं। तो विश्वविद्यालय अब सीधा कहता है कि हम चार दिन में रिव्यू कर लेंगे, सैंपलिंग कर लेंगे, तो ये छात्र यहाँ से कहीं नहीं हटने वाले हैं। हम लोग यहाँ इनके साथ बैठे हैं। हमने इन्हें स्पष्ट कहा है कि वर्किंग तीन घंटे बचे हैं, इन तीन घंटों में आप दो छात्रों की कॉपी चेक करवा लीजिए और उसमें अगर संशोधन होता है तो आप हमें नंबर के माध्यम से मत बताना ये बात कि नंबर बढ़ रहे हैं या घट रहे हैं, लेकिन आप ये जरूर बताना कि संशोधन हो रहा है, तो उसमें पारदर्शिता कहीं ना कहीं बनी रहेगी विश्वविद्यालय की।
ये आपको लग रहा है लेट लतीफ़ी भी है, रिजल्ट डिक्लेरेशन लेट हुआ, उसके बाद बच्चों ने एडमिशन ले लिया, अब आगे की पढ़ाई कर ली और उसके बाद रिजल्ट आ रहा है।
आप खुद देख सकते हैं कि बड़वानी के छात्र अगर INDORE में इतनी दूर अपने पर्सनल खर्चे पर बस करके आए हैं और ये छात्र जो हैं इस बात से भी पीड़ित हैं ये छात्र कि इतनी लेट लतीफ़ी हुई इस विश्वविद्यालय की कि छात्रों का रिजल्ट जो है इन्हें बांटने की कोशिश की गई और इनका रिजल्ट इस प्रकार का निकालने के बाद इन छात्रों से ये कहा गया कि आपको इसी में जीना है और ये विश्वविद्यालय की लेट लत भी है कि इन छात्रों का एक साल पूरा बर्बाद हो रहा है, कहीं ना कहीं एक साल बाद रिजल्ट निकाला जाता है।
समस्या को लेकर के इस इंदौर सिटी में आए हुए हैं। हम लोगों ने सेकंड ईयर की एग्ज़ाम दी थी, जिसमें से हमने सप्लीमेंट्री की एग्ज़ाम दी थी, जिसमें से हम लोगों को जीरो नंबर एक नंबर वापस से जब रिजल्ट घोषित किया गया, जीरो नंबर एक नंबर दिया गया है, तो हम ये जानना चाहते हैं कि हम हमें जीरो नंबर दिया गया है तो किस हिसाब से दिया गया है। भाई हमने हम अगर बी एस सी सेकंड year के स्टूडेंट, हम पहले दूसरे के स्टूडेंट नहीं है। हम लोगों ने अभी तक थर्ड ईयर की पढ़ाई कर रहे हैं। हम लोग अभी ना तो हमें आगे थर्ड ईयर में एडमिशन लेने दिया जा रहा है और ना ही हम लोग अभी सेकंड ईयर की एग्ज़ाम दे सकते। क्यों नहीं दे सकते? क्योंकि अभी तक तो हम लोगों ने थर्ड ईयर की तैयारी करी है, फिर हम एकदम से कैसे हम लोग सेकंड ईयर की एग्ज़ाम दें। और जीरो नंबर अगर हमें दिया गया है, एक नंबर दिया गया है, हम पहले दूसरे के स्टूडेंट नहीं हैं।
ठीक है ना, कितने आप लोग कितने सारे ऐसे स्टूडेंट हैं और कौन कौन से कॉलेजेस से हैं आप लोग?
हम लोग S B N P G college Barwani से है और जी डी सी कॉलेज बड़वानी से है। करीबन हम लोग सिक्सटी एट प्लस स्टूडेंट है टोटल, जिसमें से बहुत सारे स्टूडेंट को एक नंबर दिया गया है, दो नंबर दिया गया है, जीरो नंबर दिया गया है।
जीरो दिया गया और जीरो जीरो किस बेस पे दिया है?
तो किस हिसाब से दिया गया है, किस हिसाब से दिया गया है?
ठीक है, ये कब आया है, इसका रिजल्ट कब आया है?
रिजल्ट एक तो ऑलरेडी बहुत लेट आया हुआ है, क्योंकि अभी रिसेंटली बहुत अभी एग्जाम आने वाली है, अभी हमारी प्रैक्टिकल एग्जाम स्टार्ट होने वाली फाइनल, ठीक है।
एक हफ्ता पहले आ जाएगा। एग्जाम आई है फाइनल की,
और अभी रिजल्ट हमारा लेट घोषित किया गया है, जिस कारण से हम लोग ना तो आगे बढ़ पा रहे हैं, ना ही हम हम कुछ समझ पा रहे हैं।
बड़वानी के कुछ बच्चे आए हैं और उनकी ये मांग है कि जो सप्लीमेंट्री का रिज़ल्ट डिक्लेयर हुआ है उसमें केमिस्ट्री विषय में उन लोगों को कम मार्क्स दिए गए हैं। इसमें फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर दोनों के बच्चे हैं ये। बट एक्चुअल स्थिति ये है कि हमारा जो सप्लीमेंट्री का रिज़ल्ट है वो सिक्सटी नाइन परसेंट है, एक बात। दूसरा, अभी मैं भी गया था, एग्ज़ाम कंट्रोलर भी थे मेरे साथ, मेरे अन्य अधिकारी भी थे। हम लोगों ने बच्चों को ये समझाने की कोशिश की, छात्र नेताओं को भी, कि अगर उन्हें ये लग रहा है कि बड़वानी में ही स्पेशली कम मार्क्स आए हैं तो हम ऐसे बच्चों की पंद्रह या बीस बच्चों की कॉपियां हैं जो वो निकलवा कर सैम्पलिंग कर कर देख लेंगे कि क्या वस्तुतः हमारे मूल्यांकनकर्ता ने जो वैल्यूअर है उसने कोई गलती की है। इस तरह की बच्चों को हम समझाइश भी देने की देना चाह रहे हैं, ये बता रहे हैं उनको कि हम देखेंगे, छात्र हित में ही विश्वविद्यालय निर्णय लेता है, ऐसा नहीं है, पर जो प्रक्रिया और नियम होता है उसका भी हमें पालन करना होता है।
तो स्टूडेंट का ये कहना है कि कम करीबन सत्तर ऐसे बच्चे हैं जिनको जीरो और वन मार्क्स आए हैं, तो इस पर आपको लगता है कि एक लापरवाही है? और
वो डेटा हम निकलवा लेंगे कि जीरो और वन मार्क्स वाले तो ऐसा नहीं हो सकता कि सेवेंटी स्टूडेंट्स ऐसे हों, ये पॉसिबल नहीं है, हो सकता है एक दो बच्चों को आए हों।
हम्म। तो कब तक पूरा ये जो है सोल्यूशन हो जाएगा कि बच्चे?
सॉल्यूशन के लिए हमने ये कहा, केमिस्ट्री में जैसे तीन कॉपियाँ होती है, तीन कॉपियाँ भी निकलवाना पंद्रह बच्चों की, फिर सब्जेक्ट एक्सपर्ट से उसका वैल्यूएशन भी करवाना, इसमें समय लगता है। हमने बच्चों को ये कहा तीन या चार तीन या चार दिन में हम सैम्पलिंग की कार्रवाई पूर्ण कर लेंगे।
Bureau report, Dabang news.